Vighnaharta Shri Ganesha Shri Ganesha Shri Ganesha.
ब्राह्मण देवता, हम माता आदि शक्ति के तृतीय स्वरूप की कथा सुनने के लिए अति आतुर हैं।
माता आदि शक्ति की तृतीय स्वरूप है माता चंद्रघंटा, माता चंद्रघंटा, माता चंद्रघंटा।
चण्डकोपास्त्रकीर्युता प्रसादं तनुते मह्यं चन्द्रघण्टेति विश्रुता, चन्द्रघण्टेति विश्रुता।
नवरात्रि के तृतीय दिवस अर्थात आज के दिवस माता चंद्रघंटा की पूजा होती है और आज के दिवस साधक का मन मणिपूरक चक्र अर्थात तृतीय चक्र में स्थित होता है।
चंद्रघंटा, कितना अनोखा नाम है माता के इस स्वरूप का।
महाराज, माता चंद्रघंटा का ललाट अर्धचंद्र के टीके से सुशोभित है, इसलिए इन्हें चंद्रघंटा कहा जाता है। इनका अति सुंदर स्वर्णिम वर्ण है और इनके अनेक हाथ भांति भांति के अस्त्र शस्त्र से सुसज्जित हैं।
ब्राह्मण देवता, आपने हमें ये तो बता दिया कि माता के इस स्वरूप के नाम में चंद्र का समावेश क्यों हुआ, किंतु उनके नाम में घंटा शब्द के जुड़ाव का क्या अभिप्राय है?
इस प्रश्न का उत्तर देने हेतु मुझे आपको माता चंद्रघंटा स्वरूप के उजागर होने की कथा सुनानी होगी।
ब्राह्मण देवता, कृपया करके ये कथा सुनाइए।
माता parvati और महादेव का विवाह संपन्न हुआ और विधि विधान के अनुसार माता parvati की अपने मायके से विदाई हुई।
स्त्री के जीवन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं अत्यंत अद्भुत परिवर्तन होता है ये, जब एक कन्या विवाहिता रूप में प्रथम बार अपने मायके से ससुराल जाती है।
तो इस प्रकार एक ओर माता parvati अपने नवीन निवास कैलाश की ओर प्रस्थान कर रही थी, तो वहीं दूसरी ओर तारकासुर अपनी मायावी नगरी शोणितपुर के रूप में अपने नवीन निवास का निर्माण पूर्ण कर चुका था।
हम्म, उचित है, श्रेष्ठतम है मेरा ये मायावी नगर और मेरा ये भवन, जिसकी माया किसी को भी भ्रमित कर सकती है। मेरा सिंहासन सर्वथा सुरक्षित है, कोई नहीं पहुंच सकता मुझ तक।
महाराज, आपके लिए एक शुभ समाचार है।
अभी नहीं अट्टासुर, बाद में बताना। आज अति आनंदित हूं मैं, क्योंकि आज मेरे शोणितपुर का निर्माण संपन्न हुआ है।
इतनी कठिनाई से यह समाचार लाया हूं और महाराज ने सुना भी नहीं।
क्षमा करें महाराज, किंतु ब्रह्मदेव के वचनों से प्रभावित होकर अपने स्वर्ग का परित्याग कर दिया और उन्हीं के सुझाव से अपने सोनिकपुर का भी निर्माण किया। किंतु ये क्या आवश्यक है महाराज? मेरा अर्थ है ये नगरी सुंदर है, उत्तम है, किंतु ऐसा क्या विशेष है इस नगरी में?
कदाचित तुम्हारा विचार उचित है रात्रिसुर, किंतु अब मेरे शोणितपुर का निर्माण हो चुका है, तो फिर अब इस प्रश्न को उठाने का कोई स्थान नहीं। तो क्यों ना हम इसका आनंद उठाएं।
कितना मूर्ख है असुरराज तारकासुर, स्वर्ग त्याग दिया इस व्यर्थ के छद्म भवन के लिए। अरे ये ये क्या हुआ? ये कैसी ध्वनि है और ये भूकंप कैसा?
मदिरा, ये तो अत्यंत अद्भुत प्रवाह है मदिरा का। आहा, आनंद आएगा अब।
आओ आओ आनंद मनाएं हम। रात्रिसुर, तुम मेरे निष्ठावान सेवक हो, मेरे अति विशेष मंत्री हो, तो जाओ और जाकर मदिरा पान का आनंद लो।
धन्यवाद असुरराज।
एक ओर तारकासुर अपने नवीन निवास शोणितपुर के निर्माण की प्रसन्नता में डूबा था, तो वहीं दूसरी ओर माता parvati महादेव के संग उनके निवास कैलाश पहुंची, जहां अब उनके समक्ष चकित कर देने वाला दृश्य था।
देवी parvati, अपने दाहिने पांव से कलश को झुकाकर अपने नवीन आवास में प्रवेश कीजिए।
ये ये सब क्या?
देवी parvati, अब अपने इस निवास को आपको ही संभालना होगा और प्रतीत होता है कि आपके समक्ष एक बहुत बड़ी चुनौती है जिसका सामना आपको स्वयं ही करना होगा। अब आप मुझे आज्ञा दीजिए।
माते माते,
किंतु ये जल तो स्वच्छ नहीं है।
नहीं माते, पानी तो ऐसा ही देता होना चाहिए माते, दे दे।
तोतला जी, आप समझे नहीं, माता को जल नहीं चाहिए।
ओ, ओ उती दे फिर।
स्वामी,
मुझे ज्ञात है parvati, तुम यात्रा से थक गई होंगी, इसलिए अब थोड़ी देर विश्राम कर लो।
विश्राम करो, किंतु कहाँ?
माते आइए, मैं आपको भवन दिखा देता हूँ, आइए ना।
आ, माता, तोतला जी का आशय है कि वो आपको संपूर्ण भवन दिखाना चाहते हैं। आइए।
अब देखने को और शेष रह क्या गया है?
देख क्या रहे हो रात्रिसुर, पियो उसे।
मदिरा पान तो मैं भी करूंगा।
रुको अट्टासुर, अपनी बारी की प्रतीक्षा करो।
कार्य सभी मैं करूं और विशेष रहे ये रात्रिसुर मदिरा पान का आनंद लें। महाराज मुझे एक तुच्छ सेवक के समान ही समझते हैं, जो बस प्रतीक्षा ही करे अपनी बारी की।
ये क्या, मदिरा में मेरी छवि? <laughs> जल में प्रतिबिंब देखा सुना था, किंतु मदिरा में प्रतिबिंब प्रथम बार देखा है।
ये ये क्या हुआ? ये तो मदिरा में ही समाहित हो गया।
अपने मन में मुझे मूर्ख कह रहा था वो, मुझे, किंतु अब उसे ज्ञात हो गया होगा कि शोणितपुर में क्या विशेषता है। मायावी है मेरा शोणितपुर, मायावी। एक ऐसा मकड़ जाल जिसमें एक बार जो कोई फंसा तो फिर एक कीट पतंग के समान उसमें फड़फड़ाता रहेगा, किंतु वहां से मुक्त नहीं हो पाएगा। अट्टासुर, क्या समाचार देने वाले थे तुम मुझे?
महाराज,
यही ना कि महादेव और देवी parvati का विवाह संपन्न हो चुका है और वो कैलाश पर्वत की ओर प्रस्थान भी कर चुके हैं, किंतु मात्र कैलाश जाने से क्या होगा? अरे पुत्र तो प्राप्त नहीं हुआ है ना, और वो आ, आ, मैं कदापि संभव नहीं होने दूंगा।
तो क्या तारकासुर के पास महादेव और माता parvati के विवाह का समाचार पूर्व से ही था?
हाँ, किंतु तारकासुर को इसकी कोई चिंता नहीं थी, क्योंकि शोणितपुर का निर्माण तो हो चुका था और अपनी इस मायावी नगरी में उसे स्वयं के सुरक्षित होने का आभास भी हो रहा था।
और उधर कैलाश में माता parvati प्रथम बार अपने जीवन में सब कुछ अस्त व्यस्त देख रही थी।
आइए माते, आइए माते, ये देखिए, ये अपने सुंदर लतोई दल।
आ, आ, माता, आपके लिए मैं फल लाऊं?
तेता लादा माते।
इन सब के मध्य स्वामी ध्यान मग्न है। स्वामी,
क्या हुआ उमा?
स्वामी, हमारा भवन, हमारे भवन की अवस्था,
क्या हुआ हमारे भवन को?
मेरा अर्थ है ये सभी ऐसा क्यों है यहाँ? यहाँ कुछ भी सुव्यवस्थित नहीं, सभी कुछ अस्त व्यस्त है। इतनी धूल एकत्रित है यहाँ, और रसोई गृह में पात्र भी छिन्न भिन्न है, और इतना मैला है वहां। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कितने समय से उसे किसी ने बुहारा तक नहीं, और रसोई घर में भोजन नहीं है, स्वच्छ जल नहीं है, और सभी कर वो तो अपनी इच्छा अनुसार जहां तहां निद्रा में लीन।
तो ये है आपकी चिंता का कारण।
हाँ स्वामी।
प्रिय, बाहर से मलिन प्रतीत होने वाला भीतर अपार सुंदरता को जन्म दे सकता है। कमल पुष्प भी कीचड़ में ही फलता फूलता है और खिलकर अपनी सुंदरता बिखेरता है। मैं तो व्यवस्था अव्यवस्था के विचार और आभास दोनों से ऊपर हूं, किंतु यदि आपकी चिंता यह है कि आप विश्राम कहाँ करेंगी?
विश्राम, निद्रा, उसका तो विचार भी नहीं है मेरे मन में। आपने मेरी चिंता ध्यान से नहीं सुनी स्वामी।
parvati, मैं तो यहां इस वृक्ष के नीचे ही वास करता हूं, किंतु मैं आपकी चिंता अवश्य समझ सकता हूं और उसका निवारण करने हेतु मैं अभी नंदी को आदेश देता हूं कि वो आपके लिए एक विशेष कक्ष का निर्माण करे। और अब अब आप भी इन व्यर्थ के विचारों को त्यागिए उमा, और मेरे साथ यहां बैठकर ध्यान करने का प्रयास करिए, क्योंकि ध्यान करने से सभी चिंताएं स्वतः मिट जाती हैं।
नहीं स्वामी, आपका ध्यान अत्यंत महत्वपूर्ण है, किंतु जो मैं कह रही हूँ वो भी अत्यंत महत्वपूर्ण है, और नंदी जी जो कर सकते हैं वो मुझे ज्ञात हो चुका है, और मैं ये भी समझ चुकी हूँ। अब जो कुछ भी करना है मुझे स्वयं ही करना है।
आप ध्यान कीजिए स्वामी, और मुझे यहाँ की अवस्था पर ध्यान देने दीजिए। यहाँ अब सब कुछ मुझे ही उचित करना होगा।
ये क्या असंख्य अंड महाराज, ये क्या है?
वृद्ध हो गए हो तुम अट्टासुर, इसलिए ये समझने में असमर्थ हो कि ये मेरे नवीन असुर हैं।
ये कैसे असुर महाराज, जिनके ना हाथ हैं, ना पांव हैं और ना ही मुख है?
तन से ही नहीं, मन से भी वृद्ध हो चले हो तुम अट्टासुर। अभी अंडे से बाहर आने वाले नवजात असुर हैं ये, और जब ये बाहर आएंगे तीव्र रक्त पिपासा होगी इनकी। समय आ गया है मेरे सुंदर असुरों, आओ बाहर आओ। देखो, मेरे नवीन स्वामी भक्त असुर हैं ये। जाओ, पूर्ण करो अपने जीवन का उद्देश्य, आक्रमण करो कैलाश पर्वत पर, अंत करो देवी parvati का, देवी parvati का।
क्या स्वादिष्ट खाने के स्वप्न आ रहे हैं। अरे, स्वप्न में भी तुम्हारे स्वभाव की तुच्छता नहीं गई। स्वप्न भी देखा तो मात्र इसी का।
अच्छा, तो निद्रा में भी इन्हें भोजन के ही स्वप्न आ रहे हैं।
अरे वाह, इतना स्वादिष्ट भोजन!
रुक जाओ, कोई आगे नहीं बढ़ेगा, कोई इस भोजन को स्पर्श नहीं करेगा।
क्या हुआ माता? सब कुशल तो है ना? माता ये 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 मिष्ठान, ये पकवान आपने स्वयं तैयार किए? माता सत्य कहूं तो आज के पूर्व इस रसोई गृह में ऐसा ऐसा कभी भी कुछ नहीं पका, और ये तो ये तो अत्यंत सुंदर प्रतीत हो रहा है।
माता, हमें बहुत भूख लगी है, ते हम ये भोजन खा लें।
हाँ हाँ, अवश्य करो। रुको, किंतु सर्वप्रथम स्नान करो, उसके बाद इस संपूर्ण स्थान को बुहारो। फिर हम सभी एक स्वच्छ स्थान पर शिवलिंग की स्थापना करेंगे। फिर प्रभु की पूजा के बाद सर्वप्रथम महादेव के भोजन प्राप्त करने के बाद मैं तुम सभी को भोग प्रदान करूंगी।
जो आज्ञा माता।
यदि मैंने इन गणों को अपना कार्य संपन्न करने की प्रतीक्षा की तो कदाचित मुझे अनंत काल तक ही प्रतीक्षा करनी होगी। मैं पूजा की तैयारी आरंभ करती हूँ।
माता ये लीजिए पूजा की सामग्री।
एक ओर माता कैलाश की अवस्था में सुधार ला रही थी, तो दूसरी ओर तारकासुर के नवजात असुर माता को क्षति पहुंचाने हेतु कैलाश की ओर बढ़ रहे थे।
यह अखंड ज्योत कैलाश को सदा प्रकाशित करती रहे।
तो क्या तारकासुर के वे नवजात असुर माता को क्षति पहुंचाने में सफल हो गए थे ब्राह्मण देवता?
माता चंद्रघंटा का विवाह माता parvati के रूप में महादेव से होने के पश्चात वे अपने नवीन निवास कैलाश तो पहुंच गईं, किंतु वहां चारों ओर सब कुछ अस्त व्यस्त देखने के पश्चात उन्होंने तत्काल गणों को सब कुछ पुनः सुव्यवस्थित करने के कार्य में लगा दिया और माता स्वयं शिवलिंग की पूजा स्थापना करने में जुट गईं।
माता,
संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं
माता ये लीजिए पूजा की सामग्री।
एक ओर माता कैलाश की अवस्था में सुधार ला रही थीं, तो दूसरी ओर तारकासुर के नवजात असुर माता को क्षति पहुंचाने हेतु कैलाश की ओर बढ़ रहे थे।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
ये अखंड ज्योत कैलाश को सदा प्रकाशित करती रहे और मेरे निवास से अंधकार और बुरी शक्तियों को सदा दूर रखे। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
नागेन्द्रहाराय त्रिलोचनाय भस्माङ्गरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगम्बराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। नित्याय शुद्धाय दिगम्बराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय।
जिस भी गृह में सद्गृहिणी प्रातः और सायंकाल नियमित रूप से घंटा बजाकर ध्वनि उत्पन्न करती है, उस गृह से सभी प्रकार की बुरी शक्तियां दूर रहती हैं। यही माता ने भी किया। उन्होंने फिर घंटे की ध्वनि से कैलाश में अब तक व्याप्त समस्त नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर किया।
और इसलिए माता के तृतीय स्वरूप का नाम है माता चंद्रघंटा।
माता चंद्रघंटा नारी की उपस्थिति की महत्व की प्रतीक है, जिससे भवन मात्र भवन न रहकर गृह बनता है। और माता के कैलाश आने के पूर्व महादेव एक तपस्वी का जीवन व्यतीत कर रहे थे। माता ने ही उन्हें वन गृहस्थ आश्रम की ओर अग्रसर किया, जिसके अनुरूप उनके निवास और उनके जीवन को व्यवस्थित किया और कैलाश को अखंड ज्योति से प्रकाशित किया। इतनी तपस्या के उपरांत माता को महादेव का साथ प्राप्त हुआ था, किंतु वास्तव में तो उनके तप का सुफल तो माता के रूप में महादेव को ही प्राप्त हुआ था।
अब माता के जीवन का तृतीय चरण आरंभ हो चुका था।
माता का ये रूप परम शांतिदायक और कल्याणकारी है। इनका ध्यान हमें लोक और परलोक दोनों में ही सुख सद्गति प्रदान करता है। देवी चंद्रघंटा की आराधना से साधक में वीरता, निर्भयता के साथ साथ सौम्यता और विनम्रता का भी विकास होता है।
माता चंद्रघंटा का ध्यान करने से साधक का तृतीय चक्र अर्थात मणिपूरक चक्र जागृत होता है।
तृतीय चक्र अर्थात मणिपूरक चक्र हमारे विवेक को जागृत कर उसके चरम पर ले जाता है हमें। और जब हमारी कुंडलिनी के इस चक्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है तो हम अपने पूर्व के निर्णय के उचित और अनुचित पर पुनः विचार करने पर विवश हो जाते हैं।
महाराज, माता, अब आप भी माता का ध्यान कीजिए।
अवश्य।
पिण्डजज प्रवररूढा चण्डकोपास्त्रकीर्युता प्रसादं तनुते मह्यं चन्द्रघण्टेति विश्रुता।
महादेव, काशी में एक ही राजा हो सकता है। यदि मुझे यहां राज्य करना है तो आपको यहां से प्रस्थान करना होगा।
क्या हुआ महाराज, आप कुशल तो हैं?
ऐसा क्यों आभास हो रहा है मुझे कि जैसे मुझसे कोई बहुत बड़ी भूल हो गई हो?
अब हम माता की आरती करेंगे।
हे शीश चंद्र और रूप अलौकिक, हे Maa Chandraghanta, घंटे की नाद से पाप विनाशे, हरती सारी विपदा है माँ, हरती सारी विपदा है माँ, हरती सारी विपदा।